शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें कुर्णा महमारी से जूज रही नागपुर नगरी की जनता को एक और समस्या सता रही है शहर के दक्षिन नागपुर क्षेत्र के बेसा रोड माने वाड़ा परिसर के, गिता नगर, गजानन नगर, शाहु नगर में शंक के घोगा नामक समस्या आखड़ी हुई है घर में दिवारों पर, कंपाउन वॉल पर, छपरों पर, पेडों पर, घर के रूम तक चल के आने वाले घोगे से दक्षिन नागपुर के लोग परिशान है सुबह उटे ही बड़े संख्या में ये रास्तों पर घर या रूम में मिलते हैं घर के पौदे खा जाते हैं, बहा के लोग रोजाना सुबह इन्हें बोरी में भर कर रस्तों से दूर फेख देते हैं नहीं तो रास्तों से आने जाने वाले गाड़ियों के नीचे आने से उनकी मौत हो जाती है ये सिलसला अभी का नहीं है बहा के नागरी को ने बताया कि पिछले दो से तीन सालों से ये चल रहा है मगर इस साल जादा संख्या में ये घोगे दिखाई दे रहे है जाड़ान चे पाला खाता जाड़ा खाता एहां मोले पडिश्यामेन खुब कोच बाड़लेली है लानलान मुले जाने का ये साइडलान करता चलता शेठी लोकान करता ये ता मर देटा पाई पड़ता एक प्र अधान वारते ये जेज वाड़ी कमीद कमी एक यहमन दों तीन वर्शा भूद जास्त ताँ धना खोड़ाइं छान थे परीश्यनी अधर इन राथाज पर नीगता कारां आड़वे तीडवे आड़वे यहां साइड ने थाट हैं साइड रहता काई दीवाली चोलता का रोश्ते बजुला जाता काई मरून रह तीस से चॉलिस साल पहले यहां इंसानों की बस्तिन नहीं थी यहां पूरा चंगल था इसलिए आशंका जताई जा रही है कि यह घोगे यहां आते होंगे मगर इतनी बड़ी संख्या में दिखाए देने से आच्चर अभीव्यक्त किया जा रहा है कैमेरा परसन राजकुमार म के साथ अभी शेक पांसे के रिपोर्ट इंबी से नियूज नाकपुर